चलती हूँ डिजर्ट की तरफ हाँ जी, तो अब मीठे की जो तलब हो रही है वो तलब पूरी की जाए शेफ फर्जाना की रेसिपी से हम बनारें कॉफी डिलाइट कॉफी डिलाइट के लिए मैं क्या चाहिए प्लेन केक या स्पंच केक जो होता है वो आप ले लीजे अच्छा इसमें कोई वो नहीं है कोई लिमिट नहीं का कॉंटिटी की आपके घर में कर जादा अफ्रात है आप जादा भी यह बना सकते है मैं छोटे इसमें नहीं है उसके लिए मैंने स्पंच केक लिया था उसको मैंने काट के और इसमें बचा लिया इस तरह से लेयर कर दी मैं दो टिपलड़ स्पोन कोफी त्टोमे।समें इसमें मैं डूँज सब्सको कारोंगी खी कोफी नियंग तो डिया तकाइने थीड़के नहीं जूद की और उस तहां पूरे आपने केक पर आपने केक पर डाला ह। जो भी आप इसमें डाले अच्छा यह अपने इस तरह डाल दिया इस तरह करें थीक है थीक है ह। उसके बाद आपको क्या करना है कंदेंस्ट मिल्का मेरे पास यह क्या ले लिया यादे आपको बच्पन में खाया करते थे तरनेस्ट मिल्का जो टेन होता था उसके अंदर दो सुरांख करके मूँ पर यह अच्छा मुझे तो ओपनर नहीं मिल्दा था मैं स्कूल्राइवर लेकर हतारी ले थी और एक तरफ एक तरफ यह था कि हवाय तो डूसरे और यूम् मिल्दा बच्पन के दिन और निदा वो भी खाते थे बच्पन में जो ड्राइ मिल्क होता है वो भी डबबो मैं से निकाल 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 के अब भी खाते हैं हाँ तर बशेका लगता है नहीं आप तुछ मीठा ही दूद मि विप करके आप तरह से इसके लोभा के लिए लगाधें कर मैं थीपलिए इसके उपरा की लेड लगाने है इसके बड़ी धीर लगानीे जर कर देड़ है एक पार हेसी प्रोसीजर करना अब पर довार दीयक थे मार और मुझे दुबारा बुलाईगा यह दिखाए कि शेफ फरजाना आपकी तो डिजर्ट तयार हो गई कि बड़े मसेदार मीठा यह कॉफी विद कंडेंस मिल्क और क्रीम के साथ कॉफी डिलाइग के साथ कॉफी डिलाइग तयार हुई कहांगी इसकी शकल दिखादे जरा यह यह भी पड़ा कर लें कितनी सर्दियों में कितना मुटापा आपने अच्छा सब्सक्राइब नर्ड्स भी डाल सकते हैं बहुत साई चीज़े डाल सकते हैं अच्छाब